वेलकम बेक टू माई चैनल जेशेराम जेशेराम नारायन स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल टेक्षेडो में आज मैं बताने वाला हूँ कि इंशोरेंस अगर आपका अपडेट नहीं होता है उनलाइन तो उसको किस सरीके से अपडेट किया जाता है क्योंकि जब नई गाड़ी कोई पर्चेस करता है तो नई गाड़ी की जब फाइल फीड होती है आर्टी ओ पोर्टल पे परिवाहन पे उस टाइम पे इंशोरेंस के डिटेल पहले डाली जाती दी जैसा कि मैंने एक पिछली वीडियो में बताया था कि अब insurance की detail डालनी जरूरी नहीं है जैसे ही किसी भी गाड़ी का insurance होता है तो उसके chassis number और उसके engine number के base पर insurance जो company हैं उनको यह authority दे दी गई है कि आप RTO के परिवाहन portal पर insurance related information update या cancel कर सकते हैं तो इंशेरेंस रहे एक एंशेरेंस कंपनी के पास आज के टाइम में ये power है कि वो इंशेरेंस रेलेटेड़ डेटेल पर इबाधेरिक और फाइले paypalा फेड कर रख के तो पहले क्या होता था जब फाइले करने की आफशक्ता नहीं पड़ती है जैसे ही इंशुरेंस होता है तुरंत परिवहन पोर्टल पर वो चीज अपडेट हो जाती है तो इंशुरेंस में पहले क्या होता था कि मैनवली चीज़े डलती थी तो इंशुरेंस को डीलर्शिप वगरा कुछ उसमें फेर बदल करके एडिट वगरा करके उसमें कुछ ना कुछ कर लेते थे बट आज के टाइम में यह पॉसिबल नहीं है अगर कोई भी ऑटो मोबाइल डीलर्शिप है और अगर वो गाड़ी किसी को सेल करते हैं तो उनको भी इस चीज़ का दिहान रखना चीए उनको भी यह वीडियो देख ताकि आप जल से जल उसके गाड़ी का टेक्स पे भी कर सकें और पैनल्टी से बच सकें चलिए इसी के उपर आजम बात करेंगे एक वीवर ने कमेंट किया है कि सर मैंने नई गाड़ी पर्चिस की थी और मेरी इंशुरेंस जो है जैसे कि मान लीजिए फोर विलर गाड़ी है तो उसमें इंशुरेंस तो एक साल का ही होता है बट थर्ड पार्टी इंशुरेंस जो है वो तीन साल का या उससे अधिक्का कंपल्सरी कर दिया गया है तो उसमें उपर लिखा होता है फर्स्ट पार्टी इंशुरेंस एक साल तक वैलिड है और थर्ड पार्टी इंशु Stitch Merci जो कोई पुलิस वाला या कुर within य। उसका इंशुरेंस छस्क्पार्ट में लिखा है था लिखा रहता-था intéress से में और तीन साल के लिए 13 swimming बचा है तब तक बीड ह। तो उस चीज में लोगों की थी बट अब इन चीजों को लेके ज़्यादा घबराने की अवशक्ता नहीं है अगर आपके इंशुरेंस में कोई भी दिक्कत होती है आपने नहीं गाड़ी का इंशुरेंस करा है और वो ओनलाइन शोर नहीं हो रहा है या फिर इंशुरेंस की कोई गलत इंशुरेंस आप चेक करते हैं तो ओनलाइन गलत इंशुरेंस दिखाता है या फिर एकस्पाइरी आगे पीछे दिखाता है कोई भी दिक्कत होती है और आपका इंशुरेंस जन्वेन है तो simple सा थरीका आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ खेर अब तो इस शीट को update करने के आवशकत नहीं है आप तो automatically जितने भी साल का आपका insurance होगा अगर एक साल का first party है और बाकी यदर तीन साल का third party है तो total आपका 3-4 साल का insurance होगा तो वो automatically update हो जाएगा आड़ी दी गई होती है उनकी उस email ID पर आपको mail करना है वहाँ पर उनको लिखके ये बेस देना है कि मेरे साथ ये problem आ रही है online मेरी details ये गलाश हो कर रहा है ये चीज़े correction करनी है और ये मेरा insurance का जो है वो photocopy ये PDF में आपको share कर रहा हूँ इस तरीकी से एक अच्छी सी mail बनाके और अपने insurance की photocopy उनको share करके या अगर नहीं है तो policy number वगरा जो भी details maximum आपके पास है उन details को आप देके insurance company को mail करेंगे तो कुछी चंद दिनों में एक या दो दिन में हो सकता है हाथो आथ भी update हो जाए तो यहीं सारी details आपकी online भी चड़ जाएगी और आपको किसी problem का सामया करना भी नहीं पड़ेगा ना ही आपको कहीं भागने की जरूरत है ना कहीं दोड़ने की जरूरत है कुछ भी करने की जरूरत नहीं है सिंप्ली आपको टॉलफी नंबर पर कॉल करना है या फिर आपको mail कर देनी है तो यह थी हमारी आज की जानकारी इस वीडियो में insurance related अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो किस तरीके से उसकी details को upload किया जा सकता है अगर आपको automobile sector से या फिर ट्रांसपोर्ट से या फिर RTO से किसी भी तरीके की आपको news चाहिए कोई भी latest information चाहिए किसी भी topic पर आप video चाहते हैं कि इस topic पर मेरी ये problem है और इसका मुझे solution नहीं मिल रहा है मुझे इस topic पर video चाहिए ये मेरी problem है तो please आप comment कर दीजिए या फिर whatsapp का number description में screen पर भी आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर भी आप message करके whatsapp पर सिर्फ message करना है message करके आप पूछ सकते हैं अपनी problem को बता सकते हैं problem अगर ठीक होगी जन्विन होगी video बनाने like होगी तो उस पर video बना दी जाएगी अधरवाइस आपको whatsapp पे ही या comment में ही आपको reply करके जल से जल कुछी देर में आपको reply कर दिये जाएगा अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और चाहते हैं ओटो मोबाइल ट्रांसपोर्ट या आर्टे रिलेटेड कोई भी न्यूज कोई भी latest update तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe जिरू कर लिजीगा कर दो कर दो कर दो